दोस्तों, मैं निर्मल आप सबकी दोस्त, मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आप सबका दोस्तों। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छा सा यूनिक सा दो कलर का पैटर्न लेकर आई हूँ। तो जो बनाने में बहुत ही आसान है। तो चलिए दोस्तों, इस वाले डिज़ाइन में हमें सिक्स के मल्टीपल में फंदे चाहिए और दो कलर में हम बना रहे हैं। तो ये मैंने थोड़ा सा बॉर्डर टाइप बना के रख लिया है, दो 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 सिलाइयाँ बना ली हैं उल्टी उल्टी। तो इस तरह से आप अपना जो भी बॉर्डर बनाना चाहते हैं वो बॉर्डर बनाने के बाद आप इस तरह से अपना डिज़ाइन जो है वो बना सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने दूसरा वाला धागा अटैच कर लिया है। तो अब हम इस वाले धागे से, जो धागा हमने चेंज किया है, येलो कलर का धागा लिया है, तो देखिए इस वाले धागे से हमने तीन फंदे हमने येलो बनाने हैं, देखिए, और दो फंदे पिंक वाले बिना बुने हम उतार लेंगे। तो ये हमने सॉरी सीधे सीधे बनाने थे, मैंने उल्टे बना दिए। तो ये देखिए तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे और दो फंदे हम पिंक बिना बुने उतार लेंगे। फिर से आगे देखिए चार फंदे येलो बनाएंगे और दो फंदे पिंक बिना बुने उतार लेंगे। फिर से चार फंदे येलो बनाएंगे और दो फंदे पिंक बिना बुने उतार लेंगे और लास्ट में फिर से हमारे पास तीन येलो फंदे आएंगे। तो आपने इसी तरह से फंदे डालने हैं कि दोनों किनारों पे आपके तीन तीन फंदे आने चाहिए। तो सिक्स के मल्टीपल में हमने फंदे डालने हैं, तो इसी तरह से हमारे तीन तीन फंदे बनने चाहिए। तो आगे देखिए उल्टी सिलाई, जो फंदे हमने बुने हैं उन फंदों को हम बुन लेंगे और जो फंदे हमने नहीं बुने हैं उन फंदों को हम ऐसे ही स्लिप करेंगे। तो ये येलो फंदे हम बुनेंगे और पिंक फंदे हम ऐसे ही स्लिप कर लेंगे। फिर से येलो फंदे बुनेंगे और पिंक वालों को ऐसे ही स्लिप कर लेंगे। फिर से येलो फंदे बुन लेंगे और पिंक ऐसे ही सिलाई पे ले लेंगे। तो ये देखिए आगे अब हम धागा चेंज कर लेंगे। दो दो सिलाई का ही हमारा डिज़ाइन है, ये हमने फर्स्ट टाइम ऐसे बना लिया। अब आगे देखिए हर बार हम धागा चेंज करते जाएंगे और हमारा डिज़ाइन जो है बनता जाएगा। तो अब हम पिंक धागा लगा लेंगे। तो पिंक धागे से हम दो फंदे बना लेंगे। देखिए दो फंदे हमने पिंक बना लिए। अब हमने ये जो येलो वाला फंदा है इसको हमने अंदर लाना है और पिंक वाले फंदे को बाहर लाना है। तो ये देखिए, पहले हम पिंक वाले फंदे को जैसे हमने केबल बनाते हैं, केबल की तरह इस तरह से इस फंदे को हमने पहले बुन लेना है और इस येलो वाले फंदे को ऐसे ही हम उतार लेंगे, इसे बुनेंगे नहीं। ये देखिए इस तरह से ये अंदर आ गया। अब ये वाला जो येलो फंदा है, ये देखिए इस वाले येलो फंदों को पीछे से, ये देखिए पीले वाले को पीछे से लेंगे और इस वाले पिंक फंदे को इस तरह से बुन देंगे। क्यों तो ये देखिए ये येलो फंदे दोनों अंदर आ गए। अब आगे देखिए फिर से एक, दो, ये हमारे पास तीन फंदे हो गए पिंक। और अब हमने फिर से इस वाले पिंक को बाहर लाना और येलो अंदर जाएगा। तो पहले हमने इस वाले फंदे को पिंक वाले को इस तरह से बुन लेंगे आगे से, और इस वाले फंदे को ऐसे ही स्लिप कर लेंगे, अपनी सिलाई पे डाल लेंगे बिना बुने ही। तो आप चाहे तो इसको पहले पलट के फिर बुन ले, चाहे तो आप बाद में कर ले। अब देखिए ये येलो वाले फंदे को उतारेंगे और ये पिंक वाले को इस तरह से पीछे ले जाके बुन देंगे। तो ये देखिए इस तरह से पैटर्न हमारा बन के आएगा। फिर से दो फंदे येलो बुन लेंगे, ये देखिए, और फिर से अब ये येलो अंदर जाएगा तो पिंक वाले फंदे को इस तरह से आगे से पहले बुन लेंगे और येलो वाले को बिना बुने उतार लेंगे इस तरह से। अब फिर से देखिए येलो वाले को उतार के आगे लाएंगे और पिंक वाले को पीछे ले जाएंगे और इस तरह से बैक साइड से ये देखिए इस तरह से बुन लेंगे और आगे हमारे पास ये दो फंदे पिंक आ गए। तो ये देखिए इस तरह से ये हमारे पास बन गया। अब फिर से हमने जो फंदे हमने बुने हैं उन्हें हम बुन लेंगे और जो फंदे हमने स्लिप करे थे उनको वैसे ही स्लिप करेंगे। हर बार उल्टी सिलाई में ऐसे ही बुने हुए फंदों को बुनेंगे और स्लिप वालों को ऐसे ही बिना बुने को सिलाई में डाल लेंगे। हर बार आपने रॉन्ग साइड से इसी तरह से बनाना है कि बुने हुए फंदे को बनाएंगे और जो बिना बुने हैं उन्हें ऐसे ही अपने सिलाई में डाल लेंगे। अब आगे देखिए फिर से हमने धागा चेंज करना है। इसी तरह से हमारा पैटर्न बन के आएगा। तो अब मैंने आपको एक बार और बता देती हूँ। तो चलिए अब हमने येलो धागा चेंज कर लेंगे। तो ये देखिए एक, दो और ये तीन।
तो ये देखिए दोस्तों, सॉरी, ये हमने दो फंदे हमने पिंक बना लिए। और अब हम फिर से ये वाला फंदा जो हमारा येलो है, येलो बाहर आएगा। ये देखिए, येलो वाले फंदे को हमने पहले बुनना है और पिंक वाले फंदे को इस तरह से लाना है। फिर से ये देखिए, इस वाले पिंक को अंदर लाना है और ये देखिए, तो ये इस तरह से ये देखिए हमारे पास ये पैटर्न आएगा। तो ये देखिए, सॉरी दोस्तों, मैं गलती से धागा पिंक लगा दिया था, तो ये येलो धागा हमने लगाना है। ये दो फंदे हमने येलो से बना लिए। अब फिर से ये येलो वाले को बाहर लाना है। इस तरह से पहले बुनेंगे येलो वाले को, पिंक वाले को ऐसे ही डाल देंगे। फिर से ये पीछे से ये देखिए, फिर से इसी तरह से ये देखिए हमारे तीन तीन का पैटर्न आ गया। आगे फिर से देखिए दो येलो बनाएंगे, फिर से इस येलो को पहले बुनेंगे और पिंक वाले को अंदर लेके जाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से अब इधर से हमने पिंक वाले को अंदर लाना है और येलो को बाहर लेके जाना है। ये देखिए इस तरह से पलट के, तो ये देखिए इस तरह से ये हमारा पैटर्न आएगा। फिर से दो फंदे येलो, फिर से ये येलो बाहर आएगा और पिंक वाला फंदा अंदर जाएगा। इस तरह से इसको बैक साइड से फिर से इस तरह से इसको बनाएंगे और ये तो ये देखिए स्टार्टिंग में भी हमने इसी तरह से ये देखिए बनाया था। देखिए तो चलिए उल्टी तरफ से भी आपको एक बार ये सिलाई बना के दिखा देती हूँ मैं। जो फंदे हमने बुने हैं उन्हें बुनेंगे, जो फंदे हमने बिना बुने हैं उन्हें स्लिप कर लेंगे ऐसे ही। हम जब भी बनाएंगे हमारे किनारे पे तीन तीन फंदे आएंगे। जब हम अपना धागा भी चेंज करेंगे तो इससे हमें पता चल जाता है। तो ये देखिए दोस्तों, ये किस तरह से ये हमारा पैटर्न जो है बन के आया है। ये देखिए दोनों धागे भी साथ साथ चलते हैं। तो ये देखिए इस तरह से ये हमारा पैटर्न जो है बन के आ गया है। ये देखिए पास में करके भी मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए और बैक साइड से इस तरह से ये हमारा पैटर्न आता है थोड़ा सा, और ये राइट साइड से इस तरह से आता है। तो चलिए दोस्तों, जब आप थोड़ा ज़्यादा फंदों पे बनाएंगे तो ये देखिए इस तरह से आएगा। आगे मैं आपको दिखाती हूँ।
ये देखिए दोस्तों, ये हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से देखिए बन के आएगा। जब आप बड़ा प्रोजेक्ट बनाएंगे तो बिल्कुल सेम ये देखिए इसी तरह से हमारा पैटर्न बन के आएगा। लहरिया सा बनता हुआ नज़र आएगा थोड़ा सा। ये देखिए, तो आप इसको भी जेंट्स और लेडीज़ और बच्चों के स्वेटर पर इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आपको मेरा डिज़ाइन कैसा लगा, समझाने का तरीका कैसा लगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आगे एक और नया डिज़ाइन लेके। तब तक आप सब खुश रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें।